दोस्तों, अक्सर कई बार ऐसा होता है जब आप ऑनलाइन पर्सनल लोन के लिए अप्लाई करते हैं किसी वेबसाइट या फिर मोबाइल एप्लीकेशन से, या फिर आप किसी buy now pay later service का इस्तेमाल करते हैं और वहाँ पे आपको अपने bank Account से जो है अपने उस एप्लीकेशन को, उस buy now pay later service को ई mandate करना होता है ताकि जब भी आपका जो रीपेमेंट होगा वो ऑटो डेबिट हो जाएगा आपके bank Account से। तो ऐसे में गाइज कई बार ऐसा होता है कि हमारे साथ फ्रॉड भी हो जाता है और एक फिक्स ड्यूरेशन के बाद जो रीपेमेंट होती है वो कटना बंद नहीं होता है और ऑटोमेटिकली जो है हमारे अकाउंट से पैसे कटने शुरू हो जाते हैं। ऐसे बहुत सारे कंप्लेंट्स देखने को मिले हैं जिसमें जो है ई mandate करने के बाद जो है उनके bank Account से जो है फेक तरीके से, गलत तरीके से बैलेंस काटे जाते हैं। बहुत सारे कंप्लेंट्स आते हैं Bajaj फाइनेंस की ओर से। जिन लोगों ने Bajaj फाइनेंस करवा रखा है उनको जो है अपने bank Account को अपने Bajaj फाइनेंस का जो आईडी होता है उससे लिंक करना ज़रूरी होता है और इस पर्टिकुलर प्रोसेस को बोला जाता है ई mandate, मतलब कि इलेक्ट्रॉनिक्स mandate. उसमें होता यह है गाइस कि जब आपका रीपेमेंट का जब डेट आएगा तो आपको बाई कैश या फिर आपको खुद से कुछ नहीं करने के बजाय आपके bank Account से वो जो कंपनी होती है वो ऑटोमेटिकली पैसे काट लेती है जो भी आपका ड्यूज होता है। फॉर एग्जाम्पल अगर आप ट्रिप मनी का यूज़ करते हैं या फिर आप मनी व्यू का यूज़ करते हैं, ठीक है, पर्सनल लोन का, या फिर आप Bajaj फाइनेंस के साथ साथ आईडीएफसी पर्सनल लोन लेते हैं, तो वहाँ पे आपको अपने bank Account को ई mandate करना ज़रूरी होता है। कई बार ऐसा होता है कि आपका टेन्योर कंप्लीट हो जाने के बावजूद भी आपके bank Account से पैसे कटने बंद नहीं होते हैं और आप परेशान हो जाते हैं। वही अगर आप अपने अकाउंट को ज़ीरो कर देते हैं तो वहाँ पे जो है अलग से बाउंस चार्ज जो है वो लगाया जाता है और आपका जो अमाउंट है वो नेगेटिव में चला जाता है। कुल मिला जुला के वो जो एक ऐसा पर्टिकुलर सिचुएशन होता है काफ़ी ज़्यादा डरावना होता है, काफ़ी ज़्यादा परेशानी भरा होता है। ऐसे में दोस्तों बहुत सारे लोगों को मन में ये सवाल है, बहुत सारे लोग ये जानना चाहते हैं। बेसिकली मैं भी इसका शिकार हो चुका हूँ, मेरे साथ भी एक ऐसा फ्रॉड हुआ था, ठीक है। तो इसका जो सबसे परमानेंट तरीका पता है क्या है? आप सिंपली जो है आप अपना ब्रांच जाकर, ठीक है, जहां पे भी आपका जिस बैंक में अकाउंट है वहां पे आप अपने अकाउंट को परमानेंटली close करवा दो। जी हाँ गाइज, ये काफ़ी बेटर सॉल्यूशन है और ये हंड्रेड परसेंट जो है काम करता है, वर्क करता है। इसके अलावा अगर आप कहीं से भी कुछ भी उपाय कर लो, आपका ई mandate जो है ये बंद नहीं होगा, ये ख़त्म नहीं होगा। और अगर आप उसको वैसे ही छोड़ देते हैं तो इतने बाउंस चार्जेस लगेंगे छः सौ नब्बे, छः सौ नब्बे, छः सौ नब्बे रुपये का कि आपका जो bank account का जो बैलेंस है ये माइनस एक लाख तक भी जा सकता है एक साल के अंदर अंदर। तो इसका बेस्ट सॉल्यूशन यही है। बहुत सारे लोग मुझसे जानना चाहते थे, आ, बहुत सारे सवाल करते थे मुझसे कि सर इसका क्या सॉल्यूशन है। तो सबसे बेस्ट सॉल्यूशन ये है कि आप अपने ब्रांच विजिट करो, ठीक है, और वहाँ पे आप फॉर्म भर दो अपने अकाउंट को क्लोज करने का, ठीक है। इसका फ़ायदा ये होगा कि आपका अकाउंट जो है परमानेंटली क्लोज हो जाएगा, तो उसके साथ ही जो ई मैंडेट होगा वो भी खत्म हो जाएगा, उसकी कोई ज़रूरत होगी ही नहीं, ठीक है। जैसे ही आपका जो अकाउंट है वो क्लोज हो जाएगा, उसके बाद ई मैंडेट ऑटोमेटिकली खत्म हो जाएगा, और जो भी आपके अकाउंट में जो भी पैसे रहेंगे आप चाहें तो उसे बाई कैश ले सकते हैं, या फिर आप किसी दूसरे बैंक के अपने अकाउंट में ही आरटीजीएस या फिर आईएमपीएस के बदौलत आप उसको ट्रांसफ़र कर सकते हैं। सो गाइज ये एक हंड्रेड परसेंट जो है वर्केबल फॉर्मूला है जो आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। अगर आपके भी बैंक खाते से ई मैंडेट से जो है अनइथिकल तरीके से, गलत तरीके से पैसे काटे जा रहे हैं तो। सो गाइज आशा करता हूं ना कि इस वीडियो से आपका बहुत बड़ा वाला प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो चुका होगा। और अगर ई मैंडेट और इस साथ ही साथ N A C H NACH से लेकर अगर आपके मन में कोई और सवाल है तो बेशक आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। आ, मुझे बहुत खुशी होगी आप सभी के सवालों का जवाब देने में। और हाँ दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल फाइनेंशियल Express पे पहली बार आए हैं ना, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, नोटिफिकेशन बेल ऑन कर दीजिएगा, ताकि अगली बार जब मैं कोई नया और लेटेस्ट वीडियो लेकर आऊँ तो आप उसे मिस ना कर सकें। अपना बहुत सारा ख्याल रखिए। जय।